जमूरे तेरी बुद्धी कैसे हो गई मंद क्यूंकि अकल की सारी बाते इस बोरे में बंद तो चल मेरे छोड़ा खौल दे ग्यान का बोरा लेकिन हजूरे आला इस पर तो लगा है ताला अरे क्या चीज है तेरे लिए छोटा सा ये ताला जोर लगा के तोड़ दे मेरे लाला है इसे मैं खोलता हूँ काखागा की चावी से खुल जाए ग्यान का ताला शिक्षा सबको मिले छटे अग्यान का बादल काला बच्चे बूढ़े पढ़े पढ़े बालक और बाला शिक्षा बन जाए जनता का बर्ची भाला नहीं बपोती नहीं विरासत शिक्षा पैसे वालों की सबको शिक्षा मिले खटे जहालत सदियों सालों की गिली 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 फूँ फौरन जे बना लेते हैं फौरन से भीगा पोतड़ा फौरन बदल देना चाहिए जे ठीक है भीगा पोतड़ा फौरन बदल देना चाहिए प्रक्ष्ण बेते हैं प्रक्ष्ण आप देना है प्रक्ष्ण गाण। प्रक्ष्ण देना चाहिए शिक्षा शिक्षा से क्या बनेगा शिक्षा अरे वो ही लिख लेते हैं ना जोंसा किताब में लिखा कौन सा वो ही के खिलोलों से शिक्षा दी जा सके है हाँ जे लिख लेते हैं जे ये तो किताब में भी लिखावा अ अपने मन से पनाव ना सब आर्टों के लिए शिक्षा ने, सब आर्टों को शिक्षा मिले हाँ, ये ठीक है री सब आर्टों को शिक्षा मिले ये ठीक है, ये लिखो ये ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है अरी, ये भीक्सा से भी तो बता ना कुछ पहले ठीक से तो बोल, भीक्षा हाँ, हाँ, भीक्षा बोही तो कह रहे हूं, आप ठेक है तो बता ना, ये भीक्षा से क्या बनेगा तो खुभ सोच बिक्षा मांगना पाप है जो थीक है क्या वह बनाया बिक्षा मांगना पाप है कुछ और गॉन इसमें क्या गर्बड है ना भाषा की तो गर्बड ना है पर चेह पाप उनकी बाते मुझे बड़ी वसी लगे है एक दिन्त हो थी अरे गरीबी से भूख से मजबूर होके कोई भीक्षा मांगे तो पाप अपनी इज्जत आबरू का गला भोट के हाथ फला तो पाप और जे सादु महत्मा ढोंगी पंडित घरगा डोले भीक मांगते जे पाप ना है जे है जाए दक्षी ना हरी इमानदारी की मेनत मज़ूरी की दो रोती मिले तो कोई भीक्षा मांगे क्यों भीक्षा मांगना बाप कुछ और बनाओ सुनली पंडित आनी मैंने तु सुन भी ली और समझ भी ली पर तेरी खोपड़ी में कुछ गुसा मैं बताऊं बोल हमें मज़ूरी चाहिए भीक्षा नहीं छे हुई न कोई बात करीब इंसान के दिल से निकली हुई पर इसे ऐसे लिखो हमें रोजगार चाहिए भीक्षा नहीं बलके ऐसे लिखो हमें रोजगार दो भीक्षा नहीं लिखो लिख लिया? चलो, अब सवाल जबाब करते हैं. पढ़गीता, पहला सवाल? छोटे बच्चों के लिए कैसे खिलोने खरीदने चाहिए? खरीदने? खिलोने खरीदने? अरी यहां तो दो जून रोटी ना जुटाई जाती है, और तो खिलोने खरीदने की बात कर रही है? चाची, यह तो किताब में लिखा हुआ है. किसके लिए लिखी है जे किताब? हमारे पास ना है पैसे खिलोने खरीदने के. देख सुना दे, जे किताब सारी औरतों के लिए बनाई गई है और उनमें ऐसी भी हैंगे जिन पर खरीदने के लिए पैसे हैंगे तो उन्हों कोई जाके पढ़ाओ जेपाथ, हमें क्या लेना देना इससे कैसे खिलोने खरीदने चाहिए तो सही कह रही है, जिस पर रोटी कपड़े के पैसे ना है वो कहां से खिलोने खरीदेगा पर इस पार से जे पता चल जावे है कि बच्चों के खिलोने कैसे होने चाहिए और उन खिलोनों से कैसे शिक्षा दी जा सके हां, ताकि सोच सोच के कुड़ते रहो कि तुम्हारे बच्चों को क्या-क्या ना नसीब हुआ अरी, सूखी रोटी गटकने वाले को पराप्ठे की खुस्बू का ना पता चले तो यह अच्छा है नहीं तो वो रोटी भी उसे राख लगेगी अरी, जब हमें पता चलगा की खिलोने कैसे होने चाहिए, तो हम आप ही बना ले, खरीदने की सोचे ही क्यों हां मासी, असरफी ने अपनी मुन्नी के लिए कित्ते सारे बनाए हैं अरी, उसकी छोड़ी को खिलोनों की क्या कमी होने लगी मुन्नी के जित्ते बनाए हैं, सुपुराने चीथडों, गुदडियों और तेरे चच्चा की फेंकी भी लकडी से बनाए हैं जी गंडूलना तो ना बनाया है फैकी हुई लकडी से अच्छा, तुझे जास्ती पता है अरी, इत्ती इत्ती लकडियों को जोड़ के बनाए हैं से तेरे चच्चा ने तेरे अदे एक ध्यान से, हत्ते में ही तीन तीन जोड़ लगे हैंग अभी लॉट के आ रहे होंगे उसा भेंजी क्या से, पूछे उन से किती दिक्कत से बनाया है इसे अरी, तुम मुझ भी क्यों बरस रही है? तेने बाती ऐसी दिल जलाने वाली करी है? मैंने कह किया? मैंने तुम वो ही बताया है जो अम्मा ने किया? अरी, सब फट फटा गया है, अब कहां से दिखाओं? जोहीं पड़े होंगे न, तु निकालने ढूंड के अरी, तु तो सब के पीछे पड़ जाए, सारे के सारे तरी किताब से देखके ही तो बनाये हैं जे देख, जे मिल गया जुन्जुना जे रह तोता, का हाल है गया इनका जब दो मैने की ही मुननी, जब बनाये है जब जे जुन्जुना भी तोने बनाया है पता है कैसे देख, एक काजल की डिविया ली और उसमें तंकडियां भर दी फिर उस पे कपड़े का खोल सी दिया और जे डोरी टांग भी बस और जे तोता है ना, जे उमरे लाई की दुकान से में धज्जियां बटोर लाई ही उसी का बनाया है अरी बतेरे बतेरे रंग भी रंगे बनाये मैंने कई मोर, उल्लू, मैना पर मॉसी हमारी किताब में तो लिखा कि जे खिलों ने रबड के होने चाहिए तो जिन्होंने किताब बाटी है, उनसे कह दे कि आके रबड के खिलोंने भी बाट जाए रबड के होने चाहिए, अरी दाम पता है तुझे रबड के खिलोंनों के और मा जो उसा बहन जी से पूचाई ही उन्होंने का कोई जरूरी नहीं है और जेही लगा दो मुन्नी की पालने में मैंने लगा दिये और हमारी मुन्नी को तो बहुत पसंद आ है टुकुर टुकुर देखा करें और जहां जुंजुना बजाओ वही सिर कर लें अब क्यों हटा लिया जे? अरी इसके दानत निकल रहे हैं हर चीज मुँ में डाले है और देख जे जुंजना इतना सखत है कई मुँ में डाली और चोड पीट लग गई तो जही करके हटा लिया मैंने तो अब मुन्नी पे कोई खिलो ना ना? है कैसे नहीं जे देख पालने में जे क्या है मासी? जाने क्या है? बस तेरे चच्चा ने बना के योई टांग दिया है पर छोड़ी दिन बढ़ इसी में लगी रहे है कभी इधर सरका है कभी उधर सरका है नीला, भूरा, लाल, पीला, हरा कैसे चीकट है रहे है अरी, चीकट ना होंगे क्या? हर बखत मुँ में ठूसे रहे आजकल हिने घड़ी भर मुँ में डाले तो घड़ी उचाल के फैंक दे दुनिया जहान की गंदगी लिप्टेन में और फिर मुँ में डाल ले अब इने धोया तो जाना सके अरी, रबड के खिलोनों के सारे गुण मालूम है मुझे जे हलके होवे हैं, बालकों को इनसे चोट ना लगे है जेने दबावत इनमें से सीटी वज़े है पर मेरे पास कहां पैसे धर रहे हैं रबड के खिलोने को? जे गंदे खिलोने मुझ में डालने से ही तेरी मुनी को दस लगे होंगे अरी ना, दात निकड रहे हैं, इस करके दस लगे हैं उसे ना मौसी, देख, हमारी किताब में जे लिखा है कि दात निकडने से पेट की खराबी ना हुवे है गंदगी से हुवे है खिलती कलिया में और नहीं तो क्या और जो मैं तुझे जे दिखला दूँ कि उसमें जे लिखा है कि दाप निकड़ते हुए दस लगें तो ना है उसमें है देखे अच्छा ठेर तुझ कहां गया है एकतिस बाँ देख बिसे सग्य को दिखाओ जाई में है हां जेरा इसके ताथ निकलने वाले हैं इसी बज़े से इससे दस्त और बुखार है ऐसा सभी बच्चों को होता है घबराओ नहीं ले खुद पढ़ ले बस जे दिखा रही है अरी और क्या देखेगी और जे क्या कुन रहा है मतबल मतबल जे की किताब में जे बात कौन कह रहा है अरी कोई भी कह रहा हो इससे क्या फरक पड़ है साप साप लिखा है मौसी तेरी अकल क्या खास चरने गई है अरे जे बात कह रही है कमला की सास जानी की रमेज की मा तो तो जे की जे गलत कह रही है आगे डाक्टर क्या कह रही है जे ना मालूम जे देख असली बात तो डाक्टर ही कह रही है कि ना जे जे देख डाक्टर ने बताया दाथ निकलते समय कभी कभी बच्चा पूरी खुरात नहीं ले पाता इससे वो कमजोर हो जाता है कमजोरी में उसे कोई भी बीमारी लग सकती है मसूरे फूलने पर बच्चा हर चीज मुँ में डालता है जो कई बार गंदी होती है इससे भी बच्चा बिमार हो सकता है बिमारी होने पर उसकी फौरन दवाई वह देख बाल करनी चाहिए हम जब पूसा बेंजी रहमान चक्चा को डांट लगावेंगी न वकल आवेगी तुझे छोटी छोटी बूंद पड़े सेरे गोडे गोडे गारा नाइके घर छोरा होया, नाम धर्याकरतारा चोटी छोटी बूंद पड़े सेरे गोडे गोडे गारा नाइके घर छोरा होया, नाम धर्याकरतारा आज है सलाम भाई, सेंगे बैठ जो मिनिट लगे ना ना बाल न कटवाणे तो फ्यर? मुझे पूलवाया नहीं मुझे भेजाया तुमारे पास वो किस लिए भाई मुझे किस लिए ये बच्ची को बड़े दस्त आ रहे हैं मत बलत देखिए कम जोर भी है गई है तो उन्होंने का कि तुम्हें दिखाना हूँ अरा कि स्वेर नसीत लिए आए अरे बच्चे कि तरुध घनाफ है तो दवाई हो देए कि मैं मैं तो उन्हीं के पास गया पर उन्होंने का कि तुम्हें दिखारू इसको नाम लेकर है नहीं हासिनक का नाम तुन МУहीं दिखा दो कि कि दाया धायं पर भादमीत के अंदर में ज विट्टी दूर जाते ही क्या जरूर है ना मुदो तो तुम्हें ठीक करी पर नाई के पाल जाने को के मुखा है यह मेरी बात समोज दानी में नियाई समझ में तो मेरी भी कुछ नाया पर मैंने सोचा की चलो जाला आई को दिखा दो बच्ची को प्रात्मिक स्वास्त के इंदर में बाल बिसे सग्य के पास ले जाओ इसमें नाय के बास लेजाओ यह कहां लिखा थी हमें इन आई-बाल में थे सप्रेशनी को भी पड़े लिखें की बात है जैङन बई झोटी शोटी・ चीछोटी हमको बाढ़े नावसट अब उका रहें पर मेरी अरे यो रेमान, क्या क्या हुआ उसा भेंजी ने? राम राम कम्ला भाजी, अरे उसा भेंजी ने कहा, कि बाल भिसेशक के पास जाओ, पर अपने ज्ञान भाई कह रहे हैं, यह नहीं पता हिना है बच्चों के इलाज के बारे में गुछ? कम्ला भाजी, क्या हुआ? अरे हस्ती जाओगी, कुछ बताओगी भी? अरे बेबकूप को बाल भिसेशक का मतलब होवे है, जो खास बालकों का डाक्टर है अलो भाई, ओ बालकों अरी बात कर रहे हो, बाल ना, बालका, बालक मिसेशक के, अरे चोकी है और तुम दोना बेबकूप समझे कि कोई दाइड़ी मूच का डाक्टर है अरे बालकों का डाक्टर है अरे से सुनना ये कहानी, औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी पढ़ लिख के ही कुस्मत को बदल पाएगी औरत, पढ़ लिख के साथ मर्दि के चल पाएगी औरत औरत जो पढ़ गई तो वो दब करने रहेगी हर गेस नए समाज के जुल्मों को सहेगी पढ़ने के हग को पाने की औरत ने है ठानी औरत की कहानी है ये औरत की जुबानी